Hi friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ ये खट्टी मीठी जो imli ki khatti mithi chatni बनती है, आज हम उसको बनाना सीखेंगे। तो ये मैंने थोड़ा सा पानी बॉईल होने के लिए रखा हुआ था, इसको मैंने गर्म कर लिया है और मैंने लिए हंड्रेड ग्राम्स ये इमली, इसको मैंने पानी में सोक होने के लिए रख दिया है। तो ये देखिए, ये पंद्रह मिनट तक इमली अच्छे से फूल गई थी, तो गर्म पानी में इसलिए रखा था जिससे इसका जितना भी पल्प है वो आराम से निकल आए। अब इसको हम हाथ से मैश कर लेंगे और जितना भी इमली का पल्प है उसको हम निकाल लेंगे। अब मैंने ये एक बर्तन ले लिया है, इसमें हम अपनी चटनी बनाएंगे। तो थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल मैंने इसमें डाला है। अब इसको हम गरम कर लेंगे। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हींग और थोड़ा सा जीरा। तो हींग जीरा आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से ले लें, मैंने हाफ टी स्पून लिया है और इससे स्मेल बहुत अच्छी आती है चटनी में, इसलिए मैंने हींग ली है। और जीरो को हम थोड़ा सा भुन जाने देंगे जिससे इसका कलर काफ़ी अच्छा आ जाए। अब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक सौंफ जो होती है, आप सौंफ का पाउडर भी ले सकते हैं, मैंने साबुत सौंफ डाली है, आप चाहें या थोड़ा सा क्रश करके डाल दें, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है चटनी में। तो ये चटनी आप समोसों के साथ, कचौड़ी के साथ, दही बड़ों के साथ, हर किसी के साथ आप खा सकते हैं और बहुत आसानी से घर में बन जाती है और काफ़ी टेस्टी बनती है। तो अब हम ऑयल में डाल देंगे जो हमने इमली का पल्प बनाकर रखा हुआ है, उसको मैंने डाल दिया है। ये देखिए, ये जो मैंने तड़का तैयार किया था उसमें डाला है। अब डालेंगे इसमें हम थोड़ा सा पानी और इसको हम बॉईल आने देंगे। थोड़ी देर इसको हम बॉईल कर लेंगे, चार से पाँच मिनट तक ही इसमें देखिए बॉईल आना है। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे ये जैगरी ली है मैंने, तो पूरा जो एक बड़ा पीस आता है तो ये वन हंड्रेड ग्राम है। इसको आप थोड़ा बारीक बारीक तोड़ लें और इसके बाद हम इसको बारीक करके इसमें इमली के जो पल्प है इसमें डाल देंगे, इसको मिक्स कर लेंगे। तो जितनी क्वांटिटी में बनानी हो आप गुड़ उसी हिसाब से ले लें, कम या ज़्यादा आप ले लें। मैं थोड़ा कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, अगर आपको ज़्यादा बनानी हो तो आप पूरा टू फिफ्टी ग्राम भी लेकर बना सकते हैं। तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, जिससे इसका फ्लेवर और जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आएगा। अब हम इसमें डालेंगे सफ़ेद नमक।
तो इनको हम मिक्स कर लेंगे और लाल मिर्च डालने से इसमें थोड़ा चटपटापन आ जाता है, इसलिए लाल मिर्च का यूज़ करेंगे। आप चाहें तो काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इसको हमें अच्छे से बॉईल होने देना। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक। काला नमक से भी इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा हो जाएगा। तो देखिए जितने भी स्पाइसेस पड़े हैं सारे वो बहुत अच्छे हैं, चटपटे हैं, इस वजह से ये चटनी बहुत अच्छी बनेगी। अब इसको हमें कुछ नहीं करना है, इसको हमें बस थोड़ा सा थिक होने तक पकाना है। 10 से 12 मिनट में ये पककर रेडी हो जाएगी। तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए चटनी हमारी पक चुकी है और इसमें जो बॉईल आ रहा है देखिए पानी जितना भी था इसका सोख हो गया। बस अब ये गुड़ और इमली का पल्प ही बचा है, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डाला था। तो इसको हमने ठंडा कर लिया है। अब इसके बाद आपके पास कोई भी कांच का जार हो आप उसमें इसको स्टोर करके आराम से फ्रिज में रख सकते हैं। तो मेरे पास ये जैम की बॉटल पड़ी हुई थी, मैंने इसको साफ़ कर लिया है सुखाकर। इसमें मैं चटनी को डाल दे रही हूँ। आप किसी भी बर्तन में इसको शिफ्ट करके रख सकते हैं। तो ये चटपटी चटनी हमारी बनकर बिल्कुल रेडी है। प्लीज़ आप बताइएगा मुझे कि आपको मेरी रेसिपी ये कैसी लगी है। तब तक के लिए मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में कुछ अच्छी सी इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.